Welcome to GIC Technical Varanasi. आज हम डिस्कस करेंगे अपना STRENGTH OF MATERIALS का टॉपिक, चलेंगे आगे चलेंगे, जो अभी हमारा चैप्टर पिछला खत्म हुआ था, इसके आगे हम पढ़ाएंगे आप लोगों को आज Slope and Deflection। ठीक है बच्चा, इससे पहले अगर कोई दिक्कत हुई रही होगी किसी टॉपिक में तो वो हमें कमेंट कर दीजिएगा, हम उसको डिस्कस कर लेंगे क्या दिक्कत आ रही है उसमें। ठीक, तो आज हम डिस्कस करेंगे स्ट्रेंथ और Slope and Deflection, जो कंपटीशन के हिसाब से बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन अलग अलग पार्ट पे लोड लगा के फिर पूछता है कि यहाँ पे कितना है, इसका रेशियो पूछ देता है। जैसे अभी कल पेपर हुआ था एक, आ, कल परसों में हुआ था, उसमें क्या था कि एक आपको क्वेश्चन दे दिया था कि एक simply supported, sorry cantilever beam है और उस इसका स्पैन दे दिया था कि एल मीटर है। उसके बाद दूसरा कंडीशन बोला तो बोला हुआ था एक पी लोड लग रहा है और फ्री एंड से फ्री एंड से एल बाई थ्री डिस्टेंस पे, एल बाई थ्री डिस्टेंस पे एक पी लोड लग रहा है, ये एल बाई थ्री डिस्टेंस पे। और दूसरा कंडीशन में इसी में बोला हुआ था कि एक और लोड दोबारा लग रहा है, मतलब एक तो ऐसे लग गया सिंपल एक कंडीशन बोला कि ये है, और सेकेंड कंडीशन बोला कि यही सेम बीम है और लोड भी सेम है और वो अब जो लोड लग रहा है वो लग रहा है टू एल बाई थ्री पर। ठीक, तो ये पूछा हुआ था कि इन दोनों का जो रेशियो आएगा, डिफ्लेक्शन का रेशियो वो कितना आएगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन है। तो अगर मैं डायरेक्ट आप लोगों को केवल बीम है उसका कंडीशन बता दूं कि इसका Slope और डिफ्लेक्शन कितना आएगा तो दिक्कत क्रिएट करेगा। तो इसलिए उसको सीखना जरूरी है कि किस तरीके से आता है, किस तरीके से हम Slope and Deflection calculate करते हैं। क्योंकि अभी क्लासेस में जब हम पढ़ा रहे हैं बच्चे बोलते हैं कि सर इतना ज़्यादा डेरिवेशन करने का क्या मतलब है। बच्चा जब डेरिवेशन नहीं करेंगे तो आगे हम इसको, जैसे अभी ये कंडीशन दे दिया था फिर कैसे करेंगे हम, मैं आपको एक ही कंडीशन बताऊंगा ना, हर पॉइंट पे तो बता नहीं पाऊंगा कि यहाँ से 1.2 पे चला, 1.3 पे चला, 1.5 पे चला तो कितना कितना डिफरेंट आएगा, इतना ज़्यादा थोड़ी ना बताया जाएगा, इतना ज़्यादा आप याद भी नहीं कर पाओगे। इसलिए क्या किया जाता है, आपको एक तरीका इसे सिखा दिया जाता है, मेथड सिखा दिया जाता है कि कैसे कैलकुलेट किया जाता है। ठीक, तो इस तरीके से करना पड़ेगा। चलिए देखते हैं जरा, हम डिस्कस करेंगे Slope and Deflection का टॉपिक हमारा आज Slope and Deflection। उसमें देखेंगे क्या क्या रूल है, कैसे कैसे मेथड कौन कौन से हैं इसमें। चैप्टर है हमारा Slope and Deflection, Slope and Deflection। अब देखिए Slope and Deflection क्या हुआ बेटा, उसको समझते हैं। देखिए Slope क्या हुआ कि कोई बीम है, कोई बीम है, इस पे लोड आया तो ये क्या करेगा, इसमें डिफ्लेक्शन आएगा। सिंपली अगर बात करें, एक सिंपली सपोर्टेड बीम है हमारा, ये सिंपली सपोर्टेड बीम है, अगर इस पे हमने लोड लगाया इस तरीके से, ये पी लोड लगा, अब यहाँ पे क्या है, इसका कंडीशन क्या है कि इस पे लोड लगेगा तो इसमें तो डिफ्लेक्स, देखिए ये क्या करेगा, कुछ इस तरीके से इसमें फॉर्मेशन हो जाएगा। पॉइंट लोड है तो खैर इस तरीके से नहीं होगा, स्ट्रेट होगा, लेकिन अभी समझते हैं फिलहाल के मान लेते हैं इस तरीके से आपका इसमें आपका इसका फॉर्मेशन बनेगा। तो देखिए ये जहाँ पे लोड लग रहा होगा वहाँ पे डिफ्लेक्शन आएगा, वो मैक्सिमम होगा, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन। देखिए क्या है कि जो उसका ओरिजिनल पोजीशन था, अपने ओरिजिनल पोजीशन से वो नीचे आ रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, उसमें बेंडिंग हो जा रहा है, एक तरीके से बोल दो बेंडिंग की वजह से बोल दो डिफ्लेक्शन हो रहा है, डिफ्लेक्शन हो जा रहा है। तो एक चीज़ बताना, यहाँ पे तो डिफ्लेक्शन हो रहा है, लेकिन यहाँ से जो इसका ओरिजिनल शेप था उससे कुछ एंगल बना रहा है कि नहीं। अगर इसको ए बोलूँ, इसको बी बोलूँ, तो ये थीटा बी है और ये क्या हो रहा है, थीटा ए बना रहा है, ठीक। यानी ए से जो है थीटा ए Slope बना रहा है, यहाँ बी से थीटा बी, यानी कितने Slope पे वो झुक रहा है। जैसे ओरिजिनल अगर शेप किसी चीज़ चीज़ की बात करें हम कि ओरिजिनल इसका शेप मान लेते हैं ऐसे था, लेकिन इस पे लोड लगा, ये कुछ इस तरीके से झुक गया, ठीक। तो इसका अपने एक्चुअल वाले पोजीशन से, जो उसका एक्चुअल पोजीशन था वहाँ से कितने डिग्री पे झुका हुआ है, ठीक, तो उसी को बोलेंगे कि हमारा Slope है। और कितना नीचे डाउनवर्ड डायरेक्शन में गया हुआ है, कितना नीचे या अपवर्ड डायरेक्शन डिपेंड करता है, लोड अपवर्ड डायरेक्शन में है कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है। तो ये कितना डाउनवर्ड गया हुआ है, अगर मैं लोड मान रहा हूँ कि यहाँ पे पी डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा था, तो जो आपका जो बीम है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में है, उसमें Slope होगा, डाउनवर्ड में ही डिस्प्लेसमेंट होगा उसमें। तो यही चीज़ जो है इसी को बोलते हैं डिफ्लेक्शन, बी पे डिफ्लेक्शन। खैर ये जो मैंने यहाँ कंडीशन बताया ना, ये गलत है। ये वाला जो कंडीशन यहाँ पे लगाया मैंने कि यहाँ पे थीटा एंगल बना रहा है, ये गलत है। जो आपका फिक्स्ड बीम होगा उसके सपोर्ट पे ना तो डिफ्लेक्शन होगा और ना ही Slope होगा, ठीक है। तो ये वाला कंडीशन थोड़ा गलत हो गया है, लेकिन यहाँ पे Slope आएगा भी आपको समझाने के लिए बताया था कि अगर ये झुकेगा तो एंगल इतना बनाएगा, कुछ ना कुछ तो एंगल बनाएगा, दैट्स वाई ऐसा बनाया, लेकिन कंडीशन ऐसा नहीं हो सकता, ठीक। तो Slope एंड डिफ्लेक्शन आपको इस तरीके से हम देख लेंगे। नेक्स्ट बात करें अगर कि इसके मेथड कौन कौन से, कौन कौन से रूल है जिससे हम इसको सॉल्व करते हैं, कौन कौन से रूल है जिससे हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक। तो चलिए देख लेते हैं कौन कौन से रूल है, इनके मेथड कौन कौन से हैं उनको देख लेते हैं, मेथड कौन कौन से हैं इनको देख लेते हैं। और इस मेथड के बाद जो एक एक करके मेथड सारा डिस्कस करते चले जाएंगे और सबको सॉल्व कर देंगे, ठीक। तो चलिए इसमें पहला मेथड की अगर बात करूं, फर्स्ट मेथड जो है इसमें वो है हमारा डबल इंटीग्रेशन मेथड।
डबल इंटीग्रेशन मेथड, ठीक, डबल इंटीग्रेशन मेथड। अब ये मेथड भी जानना हमें ज़रूरी होता है। कभी-कभी क्या है ना, ऑप्शन में दे देता है कि इसमें से कौन सा ऐसा मेथड है जो डबल, जो, अ, Slope और डिफ्लेक्शन में यूज नहीं होता है या फिर यूज होता है, दोनों कंडीशन पूछ सकता है। तो आपको रूल पता होगा कौन कौन सा मेथड जो है, अ, Slope एंड डिफ्लेक्शन में यूज किया जाता है, तभी तो आप वहाँ सही कर पाओगे ना। तो इसलिए ये जानना जरूरी है। दूसरा है एरिया मोमेंट मेथड। अब नाम देख देख के घबराना नहीं है कि क्या क्या है ये चीज़ें, सब कुछ डिस्कस करते चलेंगे, सारा वन बाय वन डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है conjugate beam method, conjugate beam method. इसके बाद है strain energy method, strain energy method. फिर है आपका कास्टिग्लियानो प्रिंसिपल, प्रिंसिपल या रूल बोल दूं। मैक्सवेल प्रिंसिपल है, मैक्सवेल, मैक्सवेल प्रिंसिपल। बहुत सारे रूल है, अगर सारा डिस्कस करने चले तो बहुत बहुत सारे रूल हैं, कितना कितना सारा हम डिस्कस करते चले जाएंगे। मैकाले है आपका, फिर उसके बाद मैकाले है, यूनिट मेथड है, मैकाले मेथड। इतने सारे मेथड है, लेकिन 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 यहाँ से हमें सब कुछ नहीं पढ़ना है, सारा कुछ नहीं जानना है, बस हल्का हल्का सबका इंट्रोडक्शन लेना है और जो चीज़ अच्छे से पढ़ लेना जिससे हमें किसी भी लोड का, किसी भी बीम पर Slope कैसे निकालना है, डिफ्लेक्शन कैसे निकालना है, उतनी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको बताते चलें तो ये तीन रूल जो है आपका, फोर रूल, ये फोर रूल से सभी प्रकार का लोड जो लग रहा होगा उससे रिलेटेड जो भी आपका Slope आएगा, डिफ्लेक्शन आएगा, उसको आप कैलकुलेट कर सकते हैं। आ, उनमें से भी अगर सबसे इजी बात किया जाए कि सबसे इजी कौन सा है, तो ये आपका area method, area moment method है। अब ये देखिए इतने सारे रूल अलग-अलग क्यों दिए गए, क्योंकि इसमें क्या है ना, बहुत सारे कंडीशंस हैं। कंडीशंस क्या है कि कभी-कभी कैसा किसी कोई कोई लोड होता है या कोई कोई बीम होता है जिसमें ये इंटर, जो डबल इंटीग्रेशन मेथड है ये हो सकता है अप्लीकेबल ना हो वहाँ पे, और हो सकता है एरिया मोमेंट वहाँ पे अप्लीकेबल हो जाए, आसानी से निकल जाए वहाँ पे, ठीक। तो ऐसा ऐसा कंडीशन होता है जहाँ पे हमें प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। That's why ये अलग-अलग मेथड लोगों ने दिया हुआ है, जो अपना इंजीनियर वगैरह हैं, साइंटिस्ट हैं, वो लोगों ने अपना अलग-अलग से निकाल के दिया हुआ कि ये ये मेथड हो सकती है। तो उसके अनुसार हम सारा कुछ देखते चलेंगे और ज़्यादा कुछ हमें नहीं पढ़ना। ये लास्ट के थ्री जो है वो तो मैं हल्का बस इनका इंट्रोडक्शन दे दूंगा, क्या क्या चीज़ें हैं, कैसे कैसे है। जैसे आपका कास्टिग्लियानो का फर्स्ट इसमें होता है, एक फर्स्ट थ्योरम होता है और सेकेंड थ्योरम भी होता है, फर्स्ट और सेकेंड थ्योरम होता है, ठीक। तो इनका अलग अलग रूल है कि सेकेंड में क्या आएगा, फर्स्ट में क्या आएगा, ठीक, तो अलग अलग इनका रूल है। अब हम बात करेंगे, डिस्कस करेंगे किसकी, पहला डिस्कस कर लेंगे हम डबल इंटीग्रेशन मेथड की डिस्कस कर लेंगे कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं और कैसे कैसे आएगा, क्या क्या चीज़ें हमें रिमेंबर करके रखना है, ठीक। तो चलिए इनको इरेज करेंगे, अब आगे बढ़ेंगे, किसका बात करेंगे, पहला बात करेंगे डबल इंटीग्रेशन मेथड की। तो इसमें हम देखेंगे कि हमें क्या फार्मूला यूज होने वाला उसको लेके चलेंगे। एक फार्मूला होगा वही हमेशा हमें लेके चलना पड़ेगा। इसमें भी है आपका स्ट्रेन एनर्जी में, ये सब में तो कंजुगेट ये सब में तो नहीं है, बस कंडीशन याद करनी है कंजुगेट वाले में कि अगर जैसे सपोर्ट का टाइप कौन कौन सा है तो उसका जब कंजुगेट बीम बनाएंगे तो कंजुगेट बीम में उस सपोर्ट का क्या सपोर्ट, दूसरा जो कंजुगेट के रूप में जो सपोर्ट यूज किया जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, तो उसको जब उसका नंबर आएगा तब देख लेंगे। फिलहाल अभी डबल इंटीग्रेशन मेथड की बात करेंगे, डबल इंटीग्रेशन मेथड की बात कर लेते हैं क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या है कि मैंने आपको डबल इंटीग्रेशन मेथड बताने की बात कर रहा हूँ। फर्स्ट
और लेंगे सर।
डबल इंटीग्रेशन मेथड की बात करें तो इसमें देखिए एक फार्मूला होता है कि M X equal to M X equal to E I D square D X का स्क्वायर, यही आपका एक फार्मूला होता है। अब इसको देख लेते हैं ये आता कैसे है, है ना। कुछ बच्चे क्या होता है कि डिस्कस वो करते हैं, कुछ होते हैं जो जिज्ञासु होते हैं, उनको ये होता है कि हम ये सर आया कहाँ से, और कुछ ऐसे होते हैं कि सर हमें उससे नहीं मतलब है, बस फार्मूला बता दो, हमारा काम उससे हो जाएगा। चलिए फिर वो तो क्लास वाली बात होगी, वो तो जैसा हमें सही लगेगा वहाँ पर हम करा देते हैं। अब यहाँ पे क्या है कि इसका डेरिवेशन हम करा के आपको दिखाते हैं कैसे आया हुआ है। ईजी है, कोई टफ तो है नहीं। आप लोगों ने एक चीज़ देखा होगा, बेंडिंग ऑफ बीम, जो बेंडिंग इक्वेशन पढ़ाया हुआ था वहाँ आप लोगों ने देखा हुआ था, क्या देखा हुआ था, देखा बताते हैं कि एक आपका स्ट्रेट बीम था, ठीक, अभी इसका सपोर्ट वगैरह नहीं बनाता हूँ, एक स्ट्रेट बीम था और इस अभी बिफोर बेंडिंग है, बिफोर बेंडिंग है, अब इस पे मैंने लोड लगाया तो इसमें क्या होएगा, बेंडिंग होएगा, ठीक। इस पे हमने क्या किया, अब लोड लगाया, तो लोड लगाया था बच्चा, ये बीम है इस तरीके से होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा, ठीक, बेंड हो जाएगा। और जब बेंड हो जाएगा तो इसमें क्या चेंजेज होने वाले हैं, देखिए ये बेंड हो गया तो इसका एक न्यूट्रल एक्सिस होगा, न्यूट्रल एक्सिस इसका हो जाएगा। अब मैंने एक चीज़ बताया हुआ था कि अगर ये इसको मैं मान लूँ यहाँ पे इसका जो आर्क बन रहा है ये, ठीक है, आर्क जो बन रहा है रेडियस ऑफ कर्वेचर, उसका सर्कल मान लूँ ओ है, तो यहाँ से ये न्यूट्रल एक्सिस वाली जो लाइन है, न्यूट्रल एक्सिस वाली जो लाइन है उसका डिस्टेंस वो रेडियस मान लेता हूँ कि आर है, जो आर्क बन रहा है उसका रेडियस मान लेता हूँ कि क्या है, आर है। क्लियर है। तो अब अगर इसमें एक छोटा सा स्ट्रिप्स ले लूँ, मैंने आप लोगों से बताया भी था कि स्ट्रिप्स लेना पड़ेगा हमें, और उसमें जब आपको बेंडिंग इक्वेशन बताया हुआ था वहाँ से स्ट्रिप्स लेना हमने बताया हुआ था कि यहाँ से मैं छोटा सा एक स्ट्रिप्स लूँगा, क्या करने के लिए, इसको सॉल्व करने के लिए। लेकिन एक्चुअल में अगर देखा जाए तो मैं ये स्ट्रिप जो स्ट्रेट लिया हूँ ये स्ट्रेट होगा क्या, ये थोड़ा सा बेंड होगा कि नहीं? मतलब कि अगर बात करें तो स्ट्रिप कुछ इस तरीके से लेना चाहिए था कि नहीं लेना चाहिए था, इस तरीके से लेना चाहिए था ना कि थोड़ा सा ये बेंड हो। इसका एक्चुअल में जो अगर कंडीशन देखा जाए, देखिए तो एक यहाँ पे थीटा एंगल बना रहा होगा, नीचे एक थीटा एंगल बना रहा होगा, एक अपवर्ड डायरेक्शन में यहाँ पर अगर एक स्ट्रेट लाइन यहाँ पर ड्रॉ करूँ तो यहाँ से अगर इसको आगे बढ़ाऊँ तो यहाँ पे theta plus d theta angle बना रहा होगा, theta plus d theta angle बना रहा होगा, क्योंकि वो चेंज हो रहा है, उसका कर्वेचर के साथ उसका Slope जो है चेंज होता जा रहा है। तो अगर इसको मैं मान लूँ इस तरीके से है, ठीक, और चलिए इसको थोड़ा बड़े में बना ले। अब इस चीज़ को बीम को कैसे आया हुआ था वो कंडीशन मैंने बता दिया आपको कि इस तरीके से आएगा, और इसका चेंजेज होगा, लेंथ में भी डिफरेंट आएगा, और इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको आर बता दिया कि इस तरीके से है। तो ज़रा इसको सॉल्व करके देखते हैं कैसा होएगा। तो इस ये जो फिगर है इसको थोड़ा बड़ा बना के इधर बता देते हैं कैसे आया हुआ था, ये चीज़ मैंने बता दिया, ठीक। तो अब इसका रेडियस मान लेते हैं यहाँ पे इस तरीके से जैसे आर है, इसका सर्कल हो गया ओ, तब उसको डिस्कस करेंगे। कुछ इसी तरीके से था वो, है ना, कुछ इस तरीके से था। अब उसी को, इसी चीज़ को मैं डिस्कस कर लेता हूँ। चलिए यहाँ पे अगर मैं मान लूँ जो डिफ्लेक्शन आ रहा था वो थीटा आ रहा है, और यहाँ पे अगर एक और स्पर्शी ड्रॉ करूँ और इस लाइन को ऊपर बढ़ाऊँ तो यहाँ पे मान लेता हूँ कि थीटा प्लस डी थीटा आ रहा है, क्योंकि एंगल बढ़ेगा, जैसे जैसे Slope ऊपर जाएंगे एंगल बढ़ता चला जाएगा। और इसका यहाँ सेंटर मान लेता हूँ कि ओ है, तो इसका रेडियस की अगर बात करूँ, इसके रेडियस की अगर बात करूँ तो कितना होगा ये आर, चलिए आर एक्स अगर मान लेता हूँ कि ये आर एक्स है, ठीक, आर एक्स है, और ये वाली डिस्टेंस जो है, ये डिस्टेंस जो है इसको मान अज्यूम कर लेता हूँ कि ये डी एक्स है, और इसकी जो यहाँ से यहाँ तक की हाइट जो चेंज हुई है, जो डिफ्लेक्शन आया हुआ है, वो आया हुआ मान लेते हैं डी वाई, ठीक, डी वाई। अगर मैं ये बात करूं कि ये डी एक्स को कैलकुलेट करना है तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, अगर ये थीटा बोल दूं, अगर ये, ये एंगल जो है थीटा बना रहा है तब, ठीक, ये एंगल थीटा बन रहा है तब के लिए डिस्कस कर लूँ कि कितना होगा, और ये छोटा स्ट्रिप्स माना हो तो इसको डी थीटा मान लेता हूँ। अब आप लोगों को पता होगा कि अगर इस तरीके से कोई अरेंजमेंट होता, मैंने डिफ्लेक्शन ऑफ उसमें बेंडिंग ऑफ बीम में भी बताया था, अगर ये थीटा होता है, ये आर होता है, और ये कोई डिस्टेंस एक्स होता है, डी एक्स होता है, अगर, अगर मान लेते ये एक्स हो गया लेंथ, अगर एक्स कैलकुलेट करना होता तो क्या करता था, आर इंटू थीटा, ठीक है, जो आपका एंगल था उसमें रेडियस से मल्टीप्लाई कर दिया करता था, तो हमारा वैल्यू आ जाया करता था कौन सा, आर्क का लेंथ कितना है वो चीज़ आ जाता था। वही सेम रूल यहाँ पर भी अप्लाई करेंगे और देखेंगे कैसे आया हुआ है। इसको ज़रा इरेज करेंगे, ठीक। तो चलिए, तो वही सेम रूल अगर अप्लाई करूं मैं डी एक्स कैलकुलेट करने की बात करूं, ठीक है, या फिर ये चलिए अगर यहाँ से साइन थीटा अप्लाई कर दूं, ठीक है, साइन थीटा अप्लाई कर दूं तो ये वाली डिस्टेंस मिलेगा हमें, ठीक है। अगर चलिए ये थीटा है तो इसको आगे बढ़ाऊं तो एक ट्रायंगल बनेगा कि नहीं इस तरीके से, और ये थीटा बन रहा है, ये कितना है डी वाई, अगर इसको डी एक्स फ्लैट मानूं तो इतना हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा। और ये क्या हो रहा है, और डी एक्स कौन सा है, ये वाला लाइन आपका डी एक्स हो गया जो आपका इसका हाइपोटेनियस है, किसका, ट्रायंगल का। अगर इसको स्ट्रेट मानूं तो अगर ये ट्रायंगल, चलिए यहाँ पर अगर कन्फ्यूजन हो रहा है देखने में तो ज़रा अलग बना देता हूँ कि एक ट्रायंगल बनाया मैंने, अगर इस तरीके से ट्रायंगल एक बन जा रहा है, अगर इसको मैं पूरा यहाँ से जो एंगल बन रहा है ये, ये इसको अलग करके यहाँ पे बनाऊँ तो ये वाला डिस्टेंस आपका डी वाई हो गया। और ये देखिए ये, ये क्या है आपका, ये आर्क है इसका, ये आर्क वाली डिस्टेंस है, ये कितना है डी एक्स है, और ये कितना है थीटा है, ठीक है बच्चा, ये क्या हो गया थीटा। अब अगर मैं साइन थीटा अप्लाई करूं तो अगर मैं साइन थीटा अप्लाई करूं तो मेरा वैल्यू क्या होगा, साइन थीटा इक्वल टू हो जाएगा क्या, d y upon d x, perpendicular upon hypotenuse होता है नहीं होता है, साइन थीटा इक्वल टू, तो उस तरीके से ये वैल्यू आ जाएगा sine theta equal to d y upon d x. अगर मैं थीटा को बहुत छोटा मान लूं, अगर थीटा हमारा if theta equal to very less, if theta equal to very less, या फिर बोल दूं थीटा बहुत छोटा है, तब के लिए क्या लिख सकता हूं, if theta is very less, theta बहुत छोटा है, तो यहाँ साइन थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा, sine theta equal to theta के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो साइन थीटा इक्वल टू हो जाएगा थीटा के इक्वल, यहाँ लिख सकता हूँ फिर theta equal to d y upon d x, d y upon d x, इस तरीके से लिख सकता हूँ। इसको मान लो इक्वेशन नंबर फर्स्ट, इसको मान लिया इक्वेशन नंबर हमारा फर्स्ट हो गया। नेक्स्ट अगर बात करूँ मैं कि इस तरीके से आर के टर्म में इसको कैलकुलेट करना चाहूँ, आर के टर्म में कैलकुलेट करना चाहूँ तो क्या करना पड़ेगा हमें, एक चीज़ हमें पता है, क्या कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे ये जो dx हमने एज्यूम किया हुआ था, ये dx, तो इसको क्या लिख सकता हूँ मैं कि dx equal to r into d y, देखिए r into r into theta कर सकते हैं, r into theta, d x equal to अगर कैलकुलेट करने की बात करूँ तो r x r into theta कर सकते हैं। चलिए देखिए अगर इसको कैलकुलेट करने की बात करूं तो आपका आर्क ही बन रहा है। नेक्स्ट पेज पे चल लेते हैं। देखिए अब अगर इसको इस तरीके से बना दूं तो ये वैल्यू आपका था डी एक्स, ये वैल्यू बन रहा था डी थीटा, ये वैल्यू था आपका आर। अगर इसको आर एक्स एज्यूम कर लूँ कि ये आर एक्स था, तो अगर मैं यहाँ पे अप्लाई करूँ d x equal to calculate करने के बोलूँ तो आप लोग क्या बोलोगे, r x into d theta, r x into d theta, clear है। अब इसको मैं डी थीटा जो है इधर ट्रांसफर कर दूँ तो d x upon d theta हो जाएगा इक्वल टू आर एक्स। अब इसको जरा इक्वेशन में कन्वर्ट करने के लिए इस जो इक्वेशन बना हुआ है इसको रिवर्स कर दो, तो ये हो जाएगा d theta, d theta upon d x equal to one upon r x. ये इक्वेशन नंबर सेकंड मान लेता हूँ, ठीक है, इक्वेशन नंबर सेकंड मान लेता हूँ। हमारे पास दो इक्वेशन हो गए, इक्वेशन नंबर फर्स्ट और इक्वेशन नंबर सेकंड। तो फर्स्ट वाला क्या है उसको देख लेता हूँ। ये है theta equal to d y upon d x, ठीक, theta equal to d y upon d x. देखिए पहले से हमें एक इक्वेशन पता है कि theta equal to d y upon d x, ठीक, d y upon d x. अब इस थीटा की जगह पे ये वाला थीटा का वैल्यू रख दूं तो क्या आएगा हमारा, लिख दूं from equation second. Equation second हमारा यही है, इसको अगर यहाँ पे रखूं तो क्या होगा बेटा कि डी वाई अपान, देखिए डी इंटू डी वाई थी, चलिए इसी तरीके से रख देते हैं सेम रूल में चेंज ना करते हुए, तो डी एक्स इंटू हो जाएगा d y upon d x equal to क्या हो जाएगा r one upon r x, one upon r x, ये आ जाएगा वैल्यू। अब इसको जरा सही तरीके से करूं तो ये हो जाएगा D square y upon d x square equal to one upon R x, जो आर एक्स माना हुआ था तो आर एक्स ही लेके चलते हैं, इसको छोड़ते नहीं हैं। ठीक, ये इक्वेशन नंबर थर्ड इसको अज्यूम कर लेते हैं, इक्वेशन नंबर थर्ड हो गया। अब हमारे पास एक बेंडिंग इक्वेशन है, बेंडिंग इक्वेशन है हमारे पास। बेंडिंग इक्वेशन क्या है बच्चा, आपको पता होगा क्या है कि M upon E I, M upon I equal to sigma upon Y equal to E upon R X, अगर इसको मान लो तो आर एक्स हो गया। ठीक, तो अब दो इक्वेशन ले लूँ, M upon I equal to E upon R X, ठीक, ये वैल्यू हो जाए तो अगर one upon R x equal to मैं क्या लिख सकता हूँ, एम अपान ई आई लिख सकता हूँ। तो ये जो वैल्यू आया है one upon R one, one upon R x equal to M upon E I, इस, इस वैल्यू को मैं इक्वेशन नंबर अपने ये जो थर्ड बना हुआ है इसमें पुटअप कर दूं। इक्वेशन नंबर थर्ड में वन अपन आर की जगह पे जो मेरा वैल्यू आया हुआ है कितना, एम अपन ई आई आया हुआ है। क्या आया हुआ था पहला वैल्यू मेरा, मेरा आया हुआ है d square upon y upon d x square equal to one upon R x. ठीक, ये कौन सा इक्वेशन था, इक्वेशन नंबर थर्ड था मेरा, ये पहले से ही था थर्ड, इक्वेशन नंबर थर्ड। अब इसी इक्वेशन में अगर वन अपन आर एक्स का वैल्यू रख दूं तो क्या आएगा, d square y upon d x square equal to M upon E I. तो यही हो गया हमारा जो डबल इंटीग्रेशन होता है, डबल इंटीग्रेशन मेथड होता है, उसी में ये वाला फार्मूला यूज होता है हमारा। अब इसको अलग तरीके से इस तरीके से लिख देता है कि एम इक्वल टू लिख देगा कि D E I D square y upon d x square, ठीक, इस तरीके से कर देगा, या फिर इसको एक्स कर देता है। यही फार्मूला हमने याद करना है, यही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, यही हर जगह यूज करके हम आपका स्लोप एंड डिफ्लेक्शन कैलकुलेट करते हैं। अब देखिए डबल इंटीग्रेशन रूल इसको क्यों बोल रहा हूँ, अगर इसका एक बार इंटीग्रेशन करूंगा तो हमें स्लोप मिल जाएगा, सेकेंड टाइम करूंगा तो डिफ्लेक्शन मिल जाएगा। ठीक, तो चलिए देख लेते हैं जरा इसका जो रूल है उसको देख लेते हैं। इसका रूल क्या है, अगर फर्स्ट इंटीग्रे-, फर्स्ट टाइम किया इंटीग्रेशन, फर्स्ट टाइम इंटीग्रेशन किया, या फिर बोले फर्स्ट इंटीग्रेशन में, फर्स्ट इंटीग्रेशन में मुझे मिल जाता है d y upon d x, और इसको बोलते हैं कि ये क्या है, स्लोप है, स्लोप है, और इसको थीटा से भी रिप्रेजेंट करते हैं। और सेकेंड टाइम अगर इंटीग्रेशन किया, सेकेंड टाइम किया तो हो जाता है केवल y, बस रिमेनिंग बचेगा हमारा y होगा, इसको बोलेंगे डिफ्लेक्शन, जिसको हम डेल से या वाई से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक। यानी फर्स्ट टाइम अगर इंटीग्रेशन किया तो हमें Slope मिलने वाला है, सेकंड टाइम किया तो डिफ्लेक्शन मिलने वाला है। तो यही चीज़ है, यही रूल है Slope एंड डिफ्लेक्शन का। और फार्मूला मैंने आप लोगों को बता दिया कि ये फार्मूला आपका हो गया इस तरीके से। तो इस तरीके से आपको पूरा कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक। इतनी सारी चीज़ें हैं, इतनी सारी सारी चीज़ें हम समझेंगे। बाकी इसका जो आप वन बाय वन बीम उठाते चलेंगे उनका सोल्यूशन करते चल जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही करते हैं इस सेशन में, ठीक है। नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं तो उसमें आगे इसके डिस्कस कर लेंगे। Thank you.